आगे बढ़ते हैं, ऊर्जा मंत्री Bhanwar Singh Bhati ने प्रदेशवासियों से बिजली बचाने की अपील की है। फर्स्ट इंडिया से बातचीत में मंत्री Bhanwar Singh Bhati ने कहा कि गहलोत सरकार का संकल्प है कि किसानों को पानी बिजली की वजह से कोई परेशानी ना हो। इसके लिए सरकार ने महंगी बिजली की भी खरीद शुरू कर दी, लेकिन ये देशव्यापी समस्या है, प्रॉपर बिजली उपलब्ध नहीं हो पा रही। ऐसे में लोगों का बिजली बचाना जरूरी है। इसके साथ ही मंत्री भाटी ने विपक्ष पर निशाना साधते हुए कहा कि किसी सड़क का रास्ता और सड़कें रोक देना लोकतंत्र में सही नहीं है। विपक्ष के नाते आप प्रदर्शन करें, विरोध जताएं, लेकिन आम जनता को किसी तरह की परेशानी नहीं होती है तो आप सही राजनीति नहीं कर रहे। हमारे सहयोगी लक्ष्मण राघव ने ऊर्जा मंत्री Bhanwar Singh Bhati से खास बातचीत की, आप भी सुनिए।
देखिए, टिकट की टिक टिक शुरू हो गई है, अपने अपने तरीके से दावेदारी का दौर चल रहा है। इस बीच जो है आज एक बड़ी बैठक है, लेकिन इससे पहले हम ऊर्जा मंत्री Bhanwar Singh Bhati से बात कर लेते हैं। सर, बिजली संकट त्राहिमाम है, लोग विरोध में हैं, किसान परेशान हैं और आपकी सरकार और आपकी तरफ देख रहे हैं, तो क्या लगता है कोई समाधान नजर आता है आपको?
देखिए, पिछले करीब एक महीने से Rajasthan सहित लगभग देश के अधिकांश राज्यों में बारिश नहीं हुई और बरसात नहीं होने की वजह से बिजली की डिमांड एकदम से बढ़ी है। गर्मी का मौसम भी एकदम चरम सीमा पर है और ऐसी स्थिति में Rajasthan के इतिहास में 18,000 मेगावाट बिजली की डिमांड बिजली की डिमांड जो है पिछले कई दिनों से चल रही है। सामान्यतः 12,000 13,000 से अधिक कभी भी, चाहे बरसात ये फसल का मौसम रहा हो या गर्मी का मौसम रहा हो, 13,000 से अधिक कभी नहीं गई। 6,000 मेगावाट बिजली की अधिक आवश्यकता है और ऐसी स्थिति में हमारे पास जो संसाधन है, हमारे जो एम ओ यूज़ हैं, हमारे जो प्रसारण उत्पादन निगम के जो बिजली की उत्पादन क्षमता है, वो सारी मिलाकर के बारह तेरह हज़ार होती है। Rajasthan के माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा है कि किसान की फसल को हम पानी दे, देना हमारी सर्वोच्च प्राथमिकता है और उसके लिए उन्होंने कहा है कि चाहे अधिकतम मूल्य पर भी बिजली खरीदनी पड़े तो खरीदें। तो हम ओपन एक्सचेंज में भी बिजली बारह रुपये यूनिट पर भी उसकी बोली लगा रहे हैं, लेकिन चूंकि ये समस्या देशव्यापी है तो सभी राज्य बिजली की मांग करते हैं। ऐसी स्थिति में हमें पाँच हज़ार के मुकाबले पाँच सौ, हज़ार, पंद्रह सौ मेगावाट की बिजली मिल रही है। माननीय मुख्यमंत्री जी ने के दिशा निर्देश में परसों मीटिंग भी हुई, उसमें हमने ये तय किया है कि इंडस्ट्रीज जो उद्योग हैं, उद्योगों की बिजली हमें कटौती करना हमारी मजबूरी रहेगी, क्योंकि किसान को बिजली हमें देनी है। किसान की फसल का यही समय, यदि इस समय हम बिजली नहीं दे पाएंगे तो किसान की फसल बचेगी नहीं। ऐसी स्थिति में हम उद्योगों से भी कटौती करने का हमने निर्णय लिया है, वो शुरू भी कर दी है।
लेकिन लोग जो है अब आपकी विधानसभा क्षेत्र में भी रास्ते खोद रहे हैं, एक नेता भी कहीं ना कहीं एक आंदोलन कर रहे हैं, तो इसको कैसे देखते हैं आप?
देखिए, लोकतंत्र में विपक्ष की भूमिका या आमजन को अधिकार है कि वो सरकार से मांग भी करे, कोई कमी है तो उसका विरोध भी करे, लेकिन सड़कों को खोदना, जेसीबी ला करके 50 गांवों का रास्ता गड़ियाला होकर के निकलता है और गड़िया से गड़ियाला से निकलने वाली चार सड़कें प्रमुख है और चारों चारों डामर की सड़कों को खोद दिया गया। मैं समझता हूं कि ये कतई उचित नहीं था। गर्भवती महिलाएं जिनको हॉस्पिटल गड़ियाला पहुंचना था वो नहीं पहुंच पाई, कोई बीमार व्यक्ति है जिसकी इमरजेंसी, मेडिकल इमरजेंसी है, वो लोग भी नहीं पहुंच पाए। तो लोकतांत्रिक तरीके से विरोध होना चाहिए और ऐसा कोई विरोध नहीं हो जिससे पब्लिक को परेशानी हो। सड़क खोदने से पब्लिक को परेशानी हुई, जगह जगह रास्ते रोकने से पब्लिक को परेशानी हुई, तो राजनीतिक दलों को, चाहे विपक्ष के लोग हो, हम सब लोगों को ये चाहिए कि हम ऐसे इस तरह से विरोध करें कि लोगों को परेशानी नहीं हो। और वो कल जो रास्ते खोदे गए, मैं उचित नहीं समझता उसको।
तो आपकी अपील क्या रहेगी इस पूरे मसले में लेकर?
मैं सभी प्रदेशवासियों से माननीय मुख्यमंत्री महोदय की तरफ से भी ये निवेदन करना चाहूँगा कि Rajasthan सरकार बेहतर से बेहतर किसानों के हित में करने के लिए कार्य कर रही है। हमें अधिकतम मूल्य पर भी बिजली खरीदनी पड़ रही है तो हम वो भी खरीद रहे हैं। हमने इंडस्ट्रीज़ की बिजली कटौती करने का भी निर्णय किया है। और Rajasthan सरकार का जब तक, क्योंकि ये प्रदेशवासियों को भी समझना चाहिए कि एक महीने से बारिश नहीं हुई तो बिजली की एकदम से मांग बढ़ी है और उसके साथ साथ गर्मी का मौसम ज़्यादा है तो उस कारण भी मांग बढ़ी है। तो मांग में और उपलब्धता में जो गैप है, उस गैप को कम करने के लिए हमारे जो अच्छे उपाय होने चाहिए वो हम सारे उपाय कर रहे हैं। सभी प्रदेशवासियों से आग्रह है कि जब तक बिजली की पर्याप्त उपलब्धता नहीं हो तब तक वो थोड़ा आवश्यक हो वहीं बिजली का उपयोग करें। और किसानों के लिए बिजली आज के समय ज़रूरी है, तो हम सरकार भी किसानों को बिजली पर्याप्त बिजली देने का प्रयास कर रही है, उसमें कहीं कटौती हो रही है तो उसमें भी प्रदेशवासियों को सहयोग करना चाहिए, यही कहना चाहूँगा।
बहुत शुक्रिया। तो कुल मिलाकर देखिए, ऊर्जा मंत्री ने साफ तौर पर कहा है कि किसानों के लिए वे कृत संकल्प है, इसलिए इंडस्ट्री में कट लगाए जा रहे हैं। लेकिन ये भी सही है, उन्होंने एक अपील भी की है कि आप बिजली बचाएं, लेकिन ये भी सही है कहीं ना कहीं मैनेजमेंट में गड़बड़ हुई है, कहीं ना कहीं कुछ ऐसा हुआ है जिसके चलते किसान नाराज भी हुआ है। लेकिन ऊर्जा मंत्री जिस तरह से अपील कर रहे हैं, उम्मीद की जानी चाहिए कि उनके शब्दों में अब जो है व्यवहार में भी चीज़ें ठीक हों और Rajasthan में जो हालात बने हैं वो सुधर जाएं। कैमरा पर्सन गुलाम रसूल के साथ Laxman Raghav, first India news, Bikaner.